नमस्कार, तो Odisha FC versus Mohun Bagan, ना मैच जीता उड़ीसा एफसी ने, ना जीता Mohun Bagan ने, मैच हुआ draw. But man of the match कौन थे? Not Ahmed Jahouh, man of the match थे क्रिस्टल जॉन रेफरी। तो इस मैच में ये एक ऐसा मैच हुआ अभी isl का जिसमें इंजॉयमेंट कम था, फ्रस्ट्रेशन ज्यादा था। हर थोड़ी देर में फाउल, टोटल 35 फाउल्स, 7 येलो कार्ड, 2 रेड कार्ड। रेड कार्ड हालांकि मैच खत्म होने के बाद आए, बट इतने कार्ड्स। और अभी थोड़े टाइम पहले हमने ये सेम मैच देखा हुआ है afc कप में, वो मैच तो शांति से रहा, हालांकि Mohun Bagan उसमें काफी ह्यूमिलेटिंग डिफीट उनको मिली थी, लेकिन मैच तो आराम से हुआ। तो क्रिस्टल जॉन या indian रेफरीज की हम बात करें, ये भाई गेम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। और क्रिस्टल जॉन का तो रिकॉर्ड ही खराब है, मतलब कई लोग उनकी तारीफ भी करते हैं, लेकिन देखिए लास्ट टाइम भी बड़ा कंट्रोवर्शियल उन्होंने एक मामला किया था, और इस मैच में भी इतने कंट्रोवर्शियल चीजें हुई है, मतलब डिसीजन जो आया है रेफरीज के साइड से काफी पुअर आया है और सबने देखा है। तो अब देखिए, अगर हम इस मैच में अगर एक एनालाइज करने जाएंगे आप मैच को, तो आप इतने फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे, मैं कसम से बता रहा हूं, मैच देखते देखते इतना फ्रस्ट्रेशन आ गया था, मुझे तो आ गया था, अभी आपको आया था कि नहीं पता नहीं। तो ये मैच काफी इंटेंसिव गेम तो था, लेकिन जो एक्सपेक्टेड था ना वो गेम प्ले नहीं दिख पाया हमको। अब देखिए हम रेफरीज की बात करेंगे तो उनकी ही बात करते रह जाएंगे, इसलिए हम थोड़ा सा मैच की तरफ चलते हैं। तो लाइनअप वाज गुड, मतलब दोनों टीमों का लाइनअप अच्छा था। फॉर्मेशन तो जो एक्सपेक्टेड थी 4-2-3-1 उड़ीसा के लिए, 3-5-2 Mohun Bagan के लिए, और वो वैसे ही खेले। तो स्टार्ट से थोड़ा सा गेम जो है वो उतना मतलब एक डल सा लगा था मुझे, स्टार्ट ही एक बेकार सा लगा था। Then जो उड़ीसा एफसी को पेनाल्टी मिली थी, वहां से कहने की गेम जो है वो थोड़ा रोमांच की तरफ बढ़ा। और रेफरीज का डिसीजन तो भाई स्टार्टिंग से ही मतलब खराब ही चल रहे थे। आपने देखा लास्ट मोमेंट तक रेफरीज के डिसीजन सही नहीं आया है, ठीक है। अब देखिए इस मैच को ना मैं बताऊं कसम से, तो इस मैच को उड़ीसा एफसी जीत रही थी, ठीक है। मतलब अगर एक स्कोरिंग के हिसाब से देखें कि लास्ट मोमेंट तक जो एक स्कोर लाइन चल रहा था, लेकिन अमरिंदर सिंह का जो एक डिसीजन था ना वो अप आने का, वो मेरे हिसाब से बहुत गलत था। वहां पर अगर अप नहीं आते ना, वो गोल कंसीड नहीं होता और 2-1 से उड़ीसा एफसी जीत सकती थी, ये मुझे लगता है ऐसा। वैसे हालांकि अगर देखा जाए तो प्रांजल ने जो गोल छोड़ा है वो अगर उनका फर्स्ट टच सही होता, मे बी वो विशाल कैथ को बीट करके गोल निकाल सकते थे। और सेकंड जो उन्होंने अटेम्प्ट भी लिया था उसमें विशाल कैथ का बहुत ही शानदार सेव, अदरवाइज वहां पे Mohun Bagan हो जाती, मतलब लूज कर जाती। तो एक अच्छी बात है, Mohun Bagan is still unbeaten. हालांकि उनकी विनिंग स्ट्रीक जो है वो टूट चुकी है, 5 आउट ऑफ 5 मैच उन्होंने जीते थे। मुझे लग रहा था कि छठवां मैच भी पता नहीं जीत ही जाएंगे, लेकिन आ, जो प्लेयर्स उनके पास अवेलेबल नहीं है फिलहाल में, ये बहुत बड़ी आपको एक स्ट्रगलिंग चीज लग रही है Mohun Bagan के लिए कि भाई एक सिंपल सी बात मैं कहना चाहूंगा, अभी कई लोग इसके लिए मुझे भी क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन जो सच है वो तो बोलना पड़ेगा और आपको दिख भी रहा है। अगर मैं Mohun Bagan का ओनर होता ना भाई, मैं अभी ये जो विंडो आएगी इसमें कमिंग्स को मैं फेंक मारता, कोई मतलब नहीं है। afc कप में भी देख लिया, isl के मैचेस भी देख लिए।
इवन सादिकू उनसे बेटर है। और पेट्रिटॉस तो मतलब भाई पेट्रिटॉस का left foot is equal to Cummings लगता है मुझे क्लियरली। मतलब पेट्रिटॉस जो क्या प्लेयर है भाई, पिछला सीजन अगर आप देखो पेट्रिटॉस का क्या है Mohun Bagan के लिए पेट्रिटॉस, और कमिंग्स का ये सीजन अभी देख लो। हालांकि आप बोलोगे अरे अभी तो कुछ ही मैच हुए हैं, कुछ ही मैच हुए तो भाई प्लेयर की क्वालिटी समझ में आ जाती है। यहाँ पे वो आया है, ऐसा लग रहा है कि खाली वेकेशन मनाने आ गए। मतलब ये दुख होता है ऐसा कि आप इतना हाई मतलब हाई प्रोफाइल प्लेयर इधर खेलने आ रहा है और उसका कुछ एक परसेंट कुछ समझ में नहीं आता है। ये ये मेरा मेरा पर्सनल जो मुझे फील हुआ है, ठीक है, इस पे आप मुझे क्रिटिसाइज करना चाहें तो कर भी सकते हैं, या आपका एक जो ऑनेस्ट एक आपको भी ओपिनियन हो सकता है वो आप रख सकते हैं। और सादिकू भाई इस मैच में हैट्रिक और हैट्रिक से भी ज़्यादा गोल मार सकते थे, लेकिन जो मिसेज उन्होंने करे तो दो ही गोल वो मार पाए। अदरवाइज सादिकू के पास जो चांसेस बने हैं भाई साहब, वो तो इस मैच में हैट्रिक मार ही रहे थे, लेकिन उन्होंने मिस किए। अब देखिए मैं एक और चीज़ यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि अमरिंदर सिंह की जो कुछ अभी जो रिसेंट मैचेस भी रहे हैं इनमें मतलब मैं समझ सकता हूँ भाई कि उनके साइड से कुछ पुअर डिसीजंस उनके साइड से एज अ कीपर आए हैं, कहीं है ना, कहीं पे अप आना या कहीं पे पंच आउट करने आना और वो सही से नहीं होता है, तो बहुत सारी चीज़ें हो रही है, तो कुछ ना कुछ सवाल उनके परफॉर्मेंस को लेकर भी खड़े हो रहे हैं, ठीक है, और शायद इगोर स्टिमिच भी वो चीज़ें देख रहे होंगे। तो अब, अब देखिए अगर आप हर बार यही है कि मतलब वो डालेंगे कि एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस, तो भी एक्सपीरियंस तो ठीक है, लेकिन परफॉर्मेंस करंट परफॉर्मेंस भी तो चाहिए। तो वो है कि अमरिंदर सिंह के तरफ से वो करंट परफॉर्मेंस जो है वो उतना अच्छा नहीं जा रहा है, ये समझना पड़ेगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो हेक्टर यूस्ते की मैं तारीफ करना चाहूंगा कि हेक्टर यूस्ते इस मैच में क्या मिडफील्डर थे या डिफेंडर थे, मतलब दोनों गोल्स में उनका ही इन्वॉल्वमेंट था। पहला वो चिप कियान को देना, कियान ने फिर वहां पे पास दिया एंड सादिकू का गोल। नरेंद्र का हल्का वहां पे है, नरेंद्र को थोड़ा सा अच्छा अलर्ट और थोड़ा सा टफ रहना था वहां पे, मे बी वो गोल बच सकता था बट गोल हो गया। Then second यूस्ते का एक हल्का सा फ्लिक और वहां पे सादिकू को बॉल मिलना, अमरिंदर का एक वो एक पुअर डिसीजन के आगे आकर उसमें भी वो कंफ्यूज थे, मे बी पूरा पूरा घुस जाना था उनने, या तो ये हो सकता था तो गोल बच सकता था, लेकिन वो आधा अधूरा ना आगे ना पीछे और ऐसे में रह गया। तो ये चीजें देखने को मिली है। और भाई इस मैच में काफी प्लेयर्स के साइड से परफॉर्मेंस जो एक्सपेक्टेड होता है, मे बी आप लिस्टन की बात करें या किसी की बात करें, वो परफॉर्मेंस वो अप टू द मार्क जो होता है ना वो नहीं आया है। और देखिए फर्स्ट हाफ तो आप बोल सकते हैं कि गोल मार दिए थे, इस वजह से उड़ीसा का थोड़ा सा डोमिनेंस आपको फर्स्ट हाफ में दिखा है। और फाउल्स तो यार मतलब मैं परेशान हो गया था, ये क्या चल रहा है, ये मार ही लो एक दूसरे को।
ऐसा चल रहा था। तो मैच तो आउट ऑफ कंट्रोल ही चल रहा था, लेकिन हालांकि ये मैच ड्रॉ हुआ, अदरवाइज और कंट्रोवर्शियल हो जाता अगर इसमें या तो उड़ीसा जीत जाती या Mohun Bagan जीत जाती ना, तो और कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाती। लेकिन वो ड्रॉ हुआ तो थोड़ी कंट्रोवर्शियल वो चीज़ें कम हुई। हालांकि आपने एंड ऑफ द मैच देखा कि कैसे है ना, वो कितना एक वहाँ पे गर्मी हो गई थी भाई, मतलब एक दूसरे के ऊपर चढ़ गए थे प्लेयर्स, कोचेस सब, और दो रेड कार्ड आपको देखने को मिल रहे हैं। तो भाई वीएआर तो क्यों चाहिए, क्योंकि रेफरीज जो है वो डिसीजन नहीं ले पा रहे, नहीं ले पा रहे, ये दिख रहा है हमको, और कब तक देखेंगे ये समझ में नहीं आ रहा है। अब देखिए एक और चीज देखिए, सहल को इंजरी हुई है, वो कितनी सीरियस है मैं उसको लेकर थोड़ा सा चिंतित हूँ। क्यों? बिकॉज सहल जो है वो हमारे इंडिया टीम के भी प्लेयर है, और इंजरी होना देन एक गैप हो, होना, तो मैं समझता हूँ कि अगर उनकी इंजरी एक माइनर इंजरी हो तो बहुत अच्छी बात है, बिकॉज अगर कोई मेजर इंजरी हुई होगी देन ये प्रॉब्लम है, बिकॉज एशियन कप नज़दीक है एंड अभी गैप हो जाएगा तो वो बहुत बुरी बात होती है एक बड़े टूर्नामेंट के पहले ऐसी चीज़ होना। या तो जैसे कि हमारे कुछ प्लेयर्स पहले से इंजर्ड है तो इस महीने में वो प्लेयर्स रिकवर करके एशिया कप खेल लेंगे, तो वो एक अच्छी बात। लेकिन अभी इंजरी होना, देन आप गैप ले लोगे, रेस्ट ले लोगे, देन एशिया कप में जाना, वो चीज़ बहुत बुरी हो जाएगी। तो मैं चाहता हूं कि भाई ऐसा कुछ होना, क्योंकि थापा भी इंजर्ड हुए थे तो मुझे लगा कि बहुत कुछ सीरियस ना हो गया हो, क्योंकि वो आ, बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि ये हमारे कुछ की प्लेयर्स हैं, थापा, सहल, बिकॉज ये वो प्लेयर्स हैं जो हमको जिताएंगे, ठीक है। तो ऐसे प्लेयर्स अगर हमारे इंजर्ड, जैसे अनवर इंजर्ड है तो Mohun Bagan का आपको पता है कि कितनी बहुत सारी चीजें आपको अनबैलेंस भी लग रही है, पेटेडॉस भी नहीं है, मनवीर भी नहीं है, आशिक भी नहीं है, और इस मैच में ह्यूगो भी नहीं। तो आप सोचिए कि Mohun Bagan अपने जो मेन की प्लेयर्स हैं उनके बगैर ही खेल रही है, और उनके बगैर भी स्टिल दे आर अनबीटन। तो इसके लिए तो मैं Mohun Bagan की तारीफ ही करूंगा कि यार you are not playing with your key players, जो आपके मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, जो साइनिंग्स आपने करी थी वो तो खेल ही रहे, और जो मेन साइनिंग आपकी वो तो चल ही नहीं रही है। मैं बताऊं एक्चुअली मैंने क्या सोचा था कि कमिंग इस सीजन मतलब कि डबल कुछ खतरनाक गोल स्कोरिंग रहेगा, क्योंकि ए लीग में जिस तरीके से गोल स्कोरिंग उनकी चल रही थी और जिस प्रोफाइल की प्लेयर वो है, मतलब वर्ल्ड कप लेवल, तो मैं ऐसा समझा था कि यहां पर तो मतलब धागे खोल देंगे, लेकिन टोटली होता ना कि एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी, वो वो ये है, ठीक है। तो जो मैंने कमिंग्स के बारे में मेरी कमेंट मैंने स्टार्टिंग में बोली है वो वैसी रहेगी। अब या तो अपने परफॉर्मेंस से हमारे मुंह पे तमाचा मारे, या फिर वही है कि सबका क्रिटिसिज्म झेलें, ये ये सिंपल सी बात। और ये क्रिटिसिज्म नहीं है, ये रियलिटी है, ऑनेस्ट हमारा ओपिनियन है। क्योंकि क्रिटिसिज्म वो होता है भाई कि आप अच्छे हो लेकिन फिर भी आपको जबरदस्ती कोई गलत ही बोल रहा है, वो है। लेकिन यहाँ पे आप कुछ कर ही नहीं रहे तो हम तो बोलेंगे ना। तो देखिए Mohun Bagan का गेम प्ले की अगर हम बात करें, दोनों टीम के गेम प्ले की अगर हम बात करते हैं, तो जैसे मैंने पहले कहा था कि सर्जियो लोबेरा एक टैक्टिशियन है, उन्होंने Mohun Bagan को अच्छे से रीड तो कर ही लिया है। पिछले मैच में जिस तरीके से उन्होंने बीट किया था उनको फाइव टू, तो इस मैच में भी they are almost मतलब जीत के करीब ही थे, कुछ उन्होंने चांसेस मिस किए, हालांकि Mohun Bagan ने भी इतने चांसेस मिस किए, वो भी इस मैच को जीतने की तरफ ही थे। स्टिल कि उनके फेवर में काफी जो है वो चीजें मिली ही नहीं, है ना, काफी डिसीजन जो है रेफरी ने उनको दिए ही नहीं। तो हालांकि मैं फिर भी अब देखिए, मैं इस मैच को लेकर मैंने पहले ही बोला है, इस मैच में आप रेफरी के ऊपर कितना कुछ बोलेंगे वो कम ही लगेगा। तो देखिए हालांकि Mohun Bagan टेबल में अभी भी अच्छी पोजीशन में है और उड़ीसा भी अच्छी पोजीशन में। और देखिए अभी जो afc कप के मैचेस आने हैं उसके हिसाब से एक अच्छी प्रिपरेशन होगी उड़ीसा एफसी की, क्योंकि अभी Mohun Bagan तो आगे बढ़ेगी नहीं afc कप में। तो अभी हमारी सोच यही है as an indian football fan कि उड़ीसा एफसी अच्छा करे। तो यहाँ अगर वो हारते तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक मोमेंटम जो था उनका भी चल रहा है कि वो जीत रहे थे मैचेस, अभी हालांकि ड्रॉ कर लिया, लेकिन ये वसुंधरा किंग्स के अगेंस्ट जो उनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है उसके लिए थोड़ा ठीक लगा मुझे कि एटलीस्ट हारे तो नहीं वो, तो कुछ अच्छा है और afc कप के लिए एक अच्छी प्रिपरेशन होगी उनकी। तो देखिए वैसे ही Mohun Bagan फैंस को कोई चिंता करने की बात है ही नहीं, क्योंकि आपने केवल छह मैचेस ही खेले और स्टिल आप थर्ड प्लेस पे चल रहे हो, तो आपके पास मैच अभी बचे हुए हैं, आप निकल सकते हो ऊपर। और देखिए मैंने तो स्क्वाड के हिसाब से पहले ही बोला था कि भाई isl के सबसे अच्छी टीम Mohun Bagan ही है अगर आप स्क्वाड के हिसाब से देखें, लेकिन अभी परफॉर्मेंस जो है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे बिकॉज प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है। तो देखिए अभी जब आपके सारे प्लेयर्स अवेलेबल हो जाएंगे तो आपकी टीम फिर से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगी, जैसा स्टार्टिंग में isl के मैचेस में आपको परफॉर्मेंस देखने को मिला था। मुझे तो है भरोसा Mohun Bagan पे भी, क्योंकि भाई स्क्वाड आपका बहुत अच्छा है, अभी प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है इसलिए आप स्ट्रगल थोड़ा सा कर रहे हैं तो वो चलता है, it's a part of life, ठीक है। और उड़ीसा एफसी भी, चलो भाई उड़ीसा एफसी तो मतलब अभी काफी अच्छा इंप्रूवमेंट कर रही है, तो अच्छी बात है। तो चलिए जो आप इस मैच के लिए कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। मैंने तो पहले का मेरा भाई कि मैंने एंजॉय करने से ज्यादा फ्रस्ट्रेशन मुझे मिला इस मैच से, इतने फाउल्स और इतनी सारी ना डिसीजन इतने खराब खराब। तो आप बाकी क्या कहना चाहेंगे इस मैच को लेकर? और वीआर चाहिए यार, वीआर तो चाहिए, आप देख सकते हैं क्या हो रहा है ये। तो कहिए आप भी, आपके भी थॉट्स आप बताइए कमेंट में, ठीक है। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।